तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप 3-clap push-ups कर सकते हैं और first of all I hope all of you are safe और आप अपना और अपनी family का ध्यान रख रहे हैं so without wasting any further time मैं start करूँगा दो hacks के साथ जिनको आप 2 shortcuts भी बोल सकते हैं तो उसमें सबसे पहला hack रहेगा कि आपको अपनी body को सीधा perpendicularly उपर उठानी की कोशिश नहीं करनी है वहीं पर अगर आप अपनी body को थोड़ा सा bent रखेंगे और अपने पैरों को normal position से थोड़ा सा आगे की तरफ लाएंगे तो उससे आपको हवा में जाधा time मिल जाएगा और आप 3 clap push up easily कर पाएंगे second shortcut रहेगा कि आपको plain ground पे इसको try नहीं करना है अगर आप beginner है तो थोड़ी सी inclined मतलब थोड़ी सी जिसमें थोड़ा सा angle होगा जिस ground में वहां पर अगर आप try करेंगे तो आपको हवा में जाधा time मिल जाएगा और आप easily 3 clap push up कर पाएंगे तो आप इन दो progressions को अगर इन hacks के साथ follow करेंगे तो लगब 8-9 दिनों में आप easily 3 clap push up भी कर पाएंगे तो हम start करेंगे पहली progression के साथ तो वो रहेगी कि आपको normal एक simple clap push up करना है लेकिन आपने दोनों hacks को follow करना है मतलब आपने पैरों को थोड़ा सा आगे भी लाना है और एक inclined ground पे भी आपने practice करनी है इससे फाइदा ही होगा कि आपका mind muscle connection बनेगा आपकी body को समझ आता जाएग किस तरह से आपने पैरों को आगे लाना है थोड़ी से बेंट एंगल पे आपने ऊपर की तरफ उठना है और उसके साथ साथ आपने अपने हैंड के साथ क्लैप भी करना है second progression रहेगी कि आपको दो क्लैप करने है एक लाप आगे एक लाप पीछे की करफ लेकिन दोनों shortcuts को आपने follow करना है मतलब पैरों को आगे भी लाना है उसके साथ करते हुए और inclined ground पे भी आपने करना है तो इसके बाद सिरफ और सिरफ प्रैक्टिस की बात रहेगी और last year जब सुषान सिंह राजपूत की unfortunate death हुई थी तो उनकी एक dream list थी जिसमें एक dream था कि वो एक four clap push up करना अचाते थे जैसे आप dream number seven देख सकते हैं लेकिन unfortunately वो इसको पूरा नहीं कर सके थे और as a tribute to Sushan Singh Rajput मैंने वो four clap push up इसी को follow करते हुए किये थे और इस बारी मैं five clap push up भी करने की कोशिश करूंगा so that's it for today's video guys see you again